नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राहुल ठाकुर। yogi की पुलिस ने पीट पीट कर मार डाला। ये कहानी सुनेंगे तो सन्न रह जाएँगे, दिल दहल जाएगा, रूह कांप उठेगी। इतनी बर्बरता और बेदर बेरहमी की कहानी है उस सूबे की जिस सूबे के मुखिया देश भर में घूम घूम कर कह रहे हैं कि बटेंगे तो कटेंगे, सीधे सीधे हिंदुओं के वोट मांग रहे हैं, हिंदू वोट बैंक के लिए लामबंदी कर रहे हैं। उन सूबे के मुखिया जरा इन खबरों को भी देख लें, क्योंकि ये uttarpradesh की राजधानी lucknow से खबर आई है। वीडियो भी आया है किस तरीके से पुलिस हिरासत में इस शख्स की मौत हो जाती है। जो पुलिस पीट रही थी वो पानी मांग रहा था, लेकिन उसे पानी नहीं, उसके नसीब में मौत मिली। जिसके बाद पूरा परिवार चीख रहा है, चिल्ला रहा है। दिवाली के वक्त में उनके घर का चिराग बुझ गया। इसकी पत्नी चीख चीख कर इंसाफ की गुहार लगा रही है, इंसाफ की गुहार लगा रही है इसकी माता, पूरा परिवार मातम, पूरे परिवार में मातम फैला हुआ है। तभी तो akhilesh yadav कह रहे हैं कि आप हिरासत को ना अत्याचार गृह कहिए। तभी तो congress को भी मौका मिला, congress कह रही है कि यूपी में जंगलराज है। तमाम ऐसी सब कुछ चल रहा है। मैं आपको वीडियो से लेकर एफआईआर से लेकर और कहां पुलिस ने घपला किया, किस तरीके से झूठ कहा गया, किस तरीके से बातें छिपाई गई, ये सब कुछ आपको इसी वीडियो में आगे बताने वाला हूं। सबसे पहले वीडियो की शुरुआत करेंगे इसी शख्स के वीडियो के साथ जो पुलिस हिरासत का एक सीसीटीवी सामने आया है, उसमें किस तरीके से इसकी जान चली जाती है, उसके वीडियो के साथ शुरुआत करेंगे। उसके बाद में आपको Akhilesh, Priyanka, congress कौन क्या कह रहा है, किस तरीके से पुलिस ने इसके साथ बर्बरता की, क्या इसका गुनाह था जो इसे लाया गया और घंटों तक हिरासत में रखा गया, आखिर वो कौन नेता था जिस पर परिवार आरोप लगा रहा है कि उसके इशारे पर हमारे बेटे को पीटा गया, पुलिस हिरासत में रखा गया। शुरुआत वीडियो से। ये वायरल हो रहा है वीडियो, इसमें पुलिस हिरासत का है, इसमें तारीख लिखी हुई है 26 अक्टूबर रात के एक डेढ़ बजे के आसपास की ये घटना है। ये जो वीडियो बता रहा है इसमें ये शख्स है Mohit Pandey जो लेटा हुआ है, इसके साथ इसका ये भाई भी है, ये आप देख सकते हैं ये इसका भाई है। देखिए किस तरीके से ऐंठता है। उसके बाद उसका जो भाई है वो उसके पास जाता है, संभालने की कोशिश करता है, जानने की कोशिश करता है, पूछता है कि आखिर अचानक क्या हुआ मेरे भाई को। अपने छोटे भाई के पास देखिए किस तरीके से बैठा हुआ है। पूरी कहानी आपको बताऊंगा विस्तार से। सोचिए, उस पुलिस की हिरासत में इस बड़े भाई के सामने छोटा भाई दम तोड़ देता है। इस बड़े भाई का कसूर इतना था कि वो अपने छोटे भाई के पास मिलने गया था, लेकिन पुलिस ने इसे भी जबरन हिरासत में बिठा लिया। अब जरा सोचिए किस तरीके से पुलिस पर ही हत्या के आरोप लग रहे हैं, पुलिस पर ही सवाल खड़े हो रहे हैं, उस पुलिस पर जिसे लोगों की सुरक्षा के लिए मुस्तैद किया जाता है। लेकिन अब वही पुलिस सवालों के घेरे में है। ना यहां एनकाउंटर की बात हो रही है, ना बुलडोजर की, लेकिन मानवता के नाम पर पानी तक नहीं पिलाया गया। अब जरा सोचिए, देखिए किस तरीके से दूसरा शख्स आता है, यहां पर कई, अ, जो है हिरासत में लोग बैठे हुए हैं, फिर उसके बाद उसे सहलाया जाता है, लेकिन ये शख्स Mohit Pandey इसी तरह इसी इन्हीं सलाखों के पीछे दम तोड़ देता है, उसकी जान चली जाती है, जो कुछ वक्त पहले तक पुलिस से पानी मांग रहा था, जिसे पुलिस कुछ वक्त पहले तक पीट रही थी। ऐसे आरोप लगे हैं। lucknow के चिनहट थाना क्षेत्र का ये मामला है, जो कि मुख्यमंत्री आवास से महज 10 से 12 किलोमीटर की दूरी पर है। वहां ये सब हो रहा है तो आप पूरे uttarpradesh की कल्पना छोड़ ही दीजिए, सिर्फ ला-, राजधानी lucknow का ये हाल है तो आप उससे अंदाज़ा लगाइए। जिसका नतीजा कि दिवाली के वक्त पर, त्योहार के वक्त पर बटेंगे तो कटेंगे कहने वाले भी देख लें कि किस तरीके से इस परिवार में मातम पसरा हुआ है, चीख पुकार मची हुई है। इसकी माँ चीख चीख कर बिल्कुल बुरा हाल हो गया है, पत्नी का बुरा हाल है। सब लोग कह रहे हैं कि अब हमें इंसाफ दीजिए, इंसाफ की गुहार लगाई जा रही है। किस तरीके से जब खबर मिली कि उनके आंखों का तारा, उनका लाल, पुलिस की पिटाई, पुलिस हिरासत में पानी के लिए पानी मांगते मांगते फिर बाद में तड़प कर अपनी जान दे देता है, उस परिवार पर क्या गुजरी होगी। आगे बढ़िए और कल्पना कीजिए जरा कि क्या हश्र होगा इस वक्त परिवार का। उन्होंने सोचा भी नहीं होगा कि ठीक है पुलिस हिरासत में है और उसकी जान चली जाएगी। घटना वजह आप जानेंगे ना कि ये हिरासत में क्यों लाया गया, तो और भी दंग रह जाएंगे। पुलिस ने क्या चोरी छिपे जानकारी छिपाई उसे सुनेंगे तो आप कहेंगे अक्सर ये पुलिस तो ऐसा करती है, लेकिन उसकी वजह से जिंदगी भर का गम इस परिवार को मिला है। ये एफआईआर है, इसमें पूरा जिक्र है, चन-, चिनहट थाना इलाके का है। इसमें इनकी माँ जो है इस शख्स की, Mohit Pandey की, तपेश्वरी देवी, उन्होंने एफआईआर लिखी है कि 25/10 यानी 25 अक्टूबर को हमारे लड़के और आदेश पुत्र अज्ञात निवासी लौलाई चिनहट तक lucknow से मामूली विवाद हो गया था। दोनों लोगों के द्वारा डायल 112 पर कॉल करके पुलिस बुलाई गई। हमारे छोटे बेटे मोहित को रात लगभग 10 बजे चिनहट थाने लेकर गई पुलिस। हमारा बड़ा बेटा शोभा राम रात लगभग 11 बजे जब उससे मिलने चिनहट थाने पहुंचा तो पुलिस ने बड़े बेटे शोभा राम को भी बंद कर लिया और कहा कि तुम तो दारू पिए हुए हो। ये बातें कही गई, ये आरोप लगाया गया एफआईआर में, जबकि दूसरे पक्ष को छोड़ दिया कि आदेश के चाचा नेता हैं, यानी कि ये मामूली विवाद था आपसी कहासुनी का। दूसरे पक्ष को लेकर आरोप लग रहा है कि उसके चाचा कोई नेता हैं तो इसलिए उन्हें छोड़ दिया गया, इन्हें बिठा लिया गया थाने के अंदर। और जो भाई पहुंचा मिलने तो उसे भी बिठा लिया गया थाने के अंदर। चाचा हैं, अ, नेता हैं, उन्होंने कहा कि हम इन लोगों को थाने ले जाओ, वही इन लोगों का काम खत्म करवा देंगे, करा देंगे, पुलिस में हमारी अच्छी पकड़ है। दोनों बेटे को अलग-अलग स्थान पर रखा, बहुत देर बाद दोनों लोगों को एक जगह किया। विपक्षी जो है आदेश को बहुत देर बाद लाकर बंद किया। रात में दोनों बेटों को एक साथ बंद करने से पहले मेरे छोटे बेटे मोहित को इतना मारा कि उसकी लॉकअप में ही मौत हो गई। सुबह जब हमारे परिवार के लोग मिलने गए तो चिनहट पुलिस द्वारा किसी भी को भी परिवार से नहीं मिल, किसी को भी परिवार को नहीं मिलने दिया गया।
दिन में लगभग एक बजे हमारे बड़े लड़के शोभाराम ने फोन करके हमें बताया कि आप लोग लोहिया हॉस्पिटल आ जाओ। चिन्हट पुलिस द्वारा मोहित को इतना मारा गया कि वह मर गया, उसे लोहिया हॉस्पिटल लाए हैं। जब हम लोग लोहिया हॉस्पिटल पहुंचे तो पता चला कि मोहित मर गया है। हम लोग दूर से ही, हम लोगों को दूर से ही शव दिखाया गया और लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। हम लोगों को नज़दीक से लाश देखने तक नहीं दी गई। अतः श्रीमान जी से निवेदन है कि उक्त घटना का संज्ञान लेते हुए आदेश पुत्र अज्ञात, आदेश के चाचा जो नेता, उन्हें भी इसमें एफआईआर में आरोपी बनाया गया है, जिनके, जिन पर इशारा, जिनके इशारे पर पुलिस की ऐसी बर्बरता की कहानी का आरोप लगा रहा है परिवार, उसको भी इसमें बनाया गया। थाना अध्यक्ष चिन्हट अश्वनी चतुर्वेदी व अन्य संलिप्त पुलिस के खिलाफ सुसंगत धाराओं में प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कर, ये पूरा है कि कहानी का आप अब अंदाजा लगाइए। दरअसल जो मीडिया रिपोर्ट्स बता रहे हैं वो ये है कि विवाह, ये जो स्कूल की टाई बेल्ट होती है उसका ये Mohit Pandey हैं काम करते थे। मात्र छः सौ साढ़े छः सौ रुपये को लेकर विवाद था। इस विवाद को लेकर पुलिस बुलाई गई और उसके बाद जो हुआ कि जिंदगी से ही हाथ खोना पड़ा। बड़े बड़े अखबारों में छपा कि मोहित को लॉकअप में पीटते रहे, पानी भी नहीं दिया। ये राजधानी lucknow का हाल है, कान से सुन लीजिए, ये lucknow की बात है, अच्छे से ध्यान से सुन लीजिए। lucknow के अलावा कोई और भी हो सकता है, गाजियाबाद, नोएडा, बुलंदशहर, अलीगढ़, बहराइच, मैनपुरी, फिरोजाबाद, हाथरस, कोई भी जिला हो सकता है। जब lucknow में ऐसा हाल है, ऐसा मंजर है जहां पुलिस पर ऐसे गंभीर आरोप लग रहे हैं, तो फिर आप बाकी जिलों का छोड़ दीजिए, क्योंकि lucknow जहां मुख्यमंत्री बैठते हैं, जहां से पूरी सरकार चलती है, जहां सारे अधिकारी होते हैं, तमाम मंत्री होते हैं, तमाम विधायक होते हैं, सब कुछ वहां पर है, तब भी वहां की पुलिस का जिस पर भरोसे को, जिनके दम पर बड़ी-बड़ी बातें कही जाती हैं, उन पर ऐसे आरोप लग रहे हैं। सवालों के कटघरे में पुलिस खड़ी हो रही है। ये बड़ी-बड़ी चीज़ें जो है बड़े-बड़े अखबारों में छपी हुई हैं। अब akhilesh yadav क्या कह रहे हैं? akhilesh yadav ने लिखा है कि uttarpradesh की राजधानी में पिछले 16 दिनों में पुलिस हिरासत में मौत, इसे लेकिन हत्या पढ़ा जाए। Akhilesh सीधे सीधे एक तरीके से इशारा इशारा में कहना है कि हत्या है। का दूसरा समाचार मिला है, नाम बदलने में माहिर सरकार को अब पुलिस हिरासत का नाम बदलकर अत्याचार गृह रख देना चाहिए। पीड़ित परिवार की हंग-, हर मांग पूरी की जाए, हम उनके साथ हैं। Akhilesh तंज और तंज कसने के साथ साथ कह रहे हैं कि आप नाम बदलने में माहिर हैं, अब पुलिस हिरासत को आप अत्याचार गृह नाम बदल दीजिए, क्योंकि कई स्टेशनों के कई जिलों के नाम तो बदले गए, लेकिन अब इनका भी नाम बदल दीजिए। अब बारी congress की, priyanka gandhi वाड्रा की, इन्होंने भी बहुत कुछ कहा। इन्होंने सीधे सीधे जंगलराज बताया। priyanka gandhi ने कहा यूपी में पुलिस ने दो युवकों को हिरासत में लिया और अगली सुबह एक की मौत हो गई। एक पखवाड़े में यूपी पुलिस की हिरासत में है, दूसरी मौत है। परिजनों का आरोप है कि पुलिस ने उनके बेटे की हत्या कर दी।
यूपी हिरासत में होने वाली मौतों के मामले में पूरे देश में पहले स्थान पर है। प्रदेश में भाजपा ने ऐसा जंगल राज कायम किया है जहां पुलिस क्रूरता का पर्याय बन चुकी है, जहां कानून के रखवाले ही जान ले रहे हों, वहां जनता न्याय की उम्मीद किससे करे। गंभीर सवाल है, बड़ा सवाल है कि जहां जो रखवाले हैं, जो रक्षक हैं, वही भक्षक बन जाए तो न्याय कैसे मिलेगा, कैसे मिलेगा, कौन दिलाएगा? क्योंकि मुख्यमंत्री जी तो बटेंगे तो कटेंगे का नारा लेकर देश भर में घूम रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं, झंडा बुलंद कर रहे हैं, और वहां उन्हीं के शासन में उन्हीं की पुलिस किस तरीके से काम कर रही है, ये आए दिन ऐसे उदाहरण सामने आते हैं। congress ने लिखा है कि उत्तर प्रदेश के lucknow से एक दिल दहला देने दहला देने वाली घटना सामने आई है। यहाँ यूपी पुलिस ने दो युवकों को हिरासत में लिया, दूसरे दिन एक की मौत हो गई। ये bjp सरकार के जंगल राज का सबूत है, जहां कानून के रखवाले ही जान ले रहे हैं। ऐसे में जनता न्याय की उम्मीद भला किससे करे। आंकड़े बताते हैं कि पुलिस हिरासत में मौत के मामले में यूपी नंबर वन है। हालात ऐसे हैं कि आज यूपी में आम लोगों की सुरक्षा की कोई गारंटी नहीं है। उत्तर प्रदेश की जनता bjp की इस क्रूर और गैर जिम्मेदार सरकार को करारा जवाब देगी। इसके अलावा अब जो मैंने आपसे बात की थी शुरुआत में, पुलिस ने किस तरीके से झूठ बोला, किस तरीके से खपला किया, किस तरीके से सारी उनकी लापरवाही रही, ये आज तक की इस रिपोर्ट संवाददाता हैं संतोष शर्मा, lucknow कवर करते हैं, क्राइम बीट कवर करते हैं, उन्होंने लिखा है, अचानक बिगड़ी तबीयत, पीठ सहलाता रहा साथी, lucknow पुलिस की कस्टडी में मौत का वीडियो। लेकिन उन्होंने नीचे हमने एक हिस्सा आपको दिखा रहे हैं जो लिखा हुआ है यहाँ पे, शुक्रवार रात को लाया गया था थाने, जिसका एफआईआर में उनकी मां ने भी जिक्र किया है, Mohit Pandey की। Mohit Pandey की मौत के मामले में पुलिस की कार्रवाई में बड़ी लापरवाही सामने आई है। जानकारी के मुताबिक Mohit Pandey को चिन्हट थाने पर शुक्रवार की रात दस बजकर छप्पन मिनट पर लाया गया था। रात भर थाने में रखने के बाद दोपहर एक बजकर पांच मिनट पर पुलिस ने उसकी गिरफ्तारी दिखाई। यानी कि सीधे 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 एक कई घंटों बाद रात में पुलिस पकड़ के लाती है, थाने में रखती है रात भर, गिरफ्तारी दिखाती है अगले दिन सुबह। सोचिए जरा, बिना लिखा पढ़ी के थाने में रखने का आरोप लगा। जानकारी के मुताबिक पुलिस शांति भंग की आशंका में मोहित और उसके भाई को गिरफ्तारी गिरफ्तार दिखाकर कोर्ट में ले जाने वाली थी। रात भर मोहित और उसके भाई को बिना लिखा पढ़ी के चिन्हट थाने के लॉकअप में रखा गया। यह है पुलिस का कारनामा। अब इसको लेकर अब सवाल खड़े हो रहे हैं, इसको लेकर अब ज़्यादा बड़े अधिकारी बोलने को तैयार नहीं है। मुख्यमंत्री जी भी प्रचार में फिलहाल महाराष्ट्र जा रहे हैं, किसी और पहले हरियाणा जा रहे थे, बटेंगे तो कटेंगे, बटेंगे तो कटेंगे, बटोगे तो कटोगे, इसी तरह की शपथ दिलाई जा रही थी, वोट मांगे जा रहे थे। लेकिन उनके सूबे में, उनके राज में उन्हीं की पुलिस क्या कर रही है। कुछ वक्त पहले बहराइच में जो दंगा हुआ वो भी आपने देखा। आए दिन सूबे के अलग अलग कोने से ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं। तो ऐसे में सवाल है कि क्या मुख्यमंत्री जी ऐसे तमाम नारों से हटकर अपनी पुलिस के जो पेच हैं वो टाइट करेंगे, अपने ऐसे पुलिस अधिकारियों पर कार्रवाई करेंगे? क्योंकि इससे पहले lucknow के ही विकास नगर में जब अमन गुप्ता की पुलिस हिरासत में मौत की खबर आई थी, उस मामले में भी सवाल खड़े हुए थे कि पुलिस वालों की गिरफ्तारी नहीं हुई। तब आरोप लगा था कि वो पुलिस ने सफाई दी थी कि हम तो बस पकड़ने जैसी हमने रेड मारी थी जुआ के अड्डे पर, तो वो हमें वहीं उसकी तबीयत खराब मिली थी, लेकिन जब तक हम अस्पताल लेकर गए मौत हो चुकी थी। वो केस भी हाई कोर्ट में चल रहा है। सिर्फ lucknow के दो ही केस नहीं हैं। हाल फिलहाल में अगर आंकड़ों को देख लें जो संसद में सरकार, केंद्र सरकार की तरफ से पेश किए जाते हैं, पिछले कुछ वक्त से यूपी उसमें नंबर वन बना हुआ है पुलिस हिरासत में मौत पर। कभी साल में 400, 500 इस तरह से मौत होती रहती है। आंकड़े गवाही दे रहे हैं, लेकिन एक्शन लेने वाला अभी तक कोई नहीं है। फिलहाल इसी वीडियो में इतना ही। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। नमस्कार।